Hello students, welcome in my channel the master tutorial. तो स्टूडेंट मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ, this is the last video of this topic. Friction के रिलेटेड ये हमारी क्या है, लास्ट वीडियो है। इसके आगे हम dynamics of circular motion means chapter third start करने जा रहे हैं। नाउ आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं what is the our question. Why is it difficult to walk on sand? रेत पर चलना कठिन क्यों होता है? तो स्टूडेंट जब हम चलते हैं हमारा पाँव थोड़ा सा ऐसे क्या होता है, टेढ़ा होता है। एंड जो हम बल लगाते हैं, जब हम चलते हैं बल लगाते हैं, हम हमारे पैर बल लगाते हैं किसके ऊपर, सरफेस के ऊपर। Then according to Newton third law of motion, to every action there is equal and opposite reaction. तो जो सरफेस है वो भी क्या है, अपोजिट क्या है, रिएक्शन करता है। लेकिन स्टूडेंट हमने जब न्यूटन्स लॉ एक्सप्लेन किए थे तब हमने जाना था how we walk on the surface. तब हमने ये बात वहां पर डिस्कस की थी, जो बल लगता है रिएक्शन बल, हम एक्शन करते हैं, हम थोड़ा सा अब्लीक बल लगाते हैं, तिरछा बल पीछे को, on the surface of the earth, और जहां पर भी हम चलते हैं तो जो बल विपरीत दिशा में हमारे पैरों के ऊपर लगता है वो अब्लीक होता है, तिरछा होता है। उसे हम उस बल को रिएक्शन फ्रॉम द ग्राउंड, उस बल को हम टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर कंपोनेंट में ब्रेक कर लेते होते हैं।
जो तिरछा बल लगता है पैर के ऊपर, रिएक्शन होता है यहाँ पर। V equal to R sine theta. ये जो रिएक्शन बल है ये हमारे वेट को क्या करता है, बैलेंस कर देता है। इसके आगे जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है रिएक्शन बल का, आर कॉस थीटा, ये हमें क्या है, चलने में क्या है, चलने के लिए मदद करता है, चलने में क्या है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है। इसी बल के कारण हम क्या है, मूव करते हैं। Now when we walk on sand, जब हम रेत के ऊपर चलते हैं, our feet get depressed in the sand. तो आपने एक्सपीरियंस किया होगा, जब रेत के ऊपर हमारे पैर हम रखते हैं, अब रेत के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनमें स्पेस ज़्यादा होता है, तो हमारा जो पैर है वो क्या है, धंस जाते हैं अंदर को, रेत में धंसने लगते हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं रेत के ऊपर, जहाँ पर हम पैर रखते हैं, हमारा पैर है जो वो क्या है, नीचे को धंस जाता है आगे। ड्यू टू दिस, अब जब पैर रेत में धंस जाता है उससे क्या होगा, reaction from the sand on our feet is much smaller. जैसे ही हमने रेत के ऊपर पैर रखा, हमारा पैर क्या है, नीचे को धंस जाता है, रेत में धंस जाता है। तो जो रिएक्शन होना चाहिए था वो कम पड़ जाता है, उतना नहीं होता जितना प्लेन सरफेस पर, अ, प्लेन सरफेस पर, और आप कह सकते हैं कठोर सरफेस पर, ऐसे भी आप कह सकते हैं ऑन the पक्का रोड, सीमेंटेड रोड, उस पर रिएक्शन क्या होती है, ज़्यादा होती है। लेकिन पैर धंसने की वजह से अब रिएक्शन क्या है, कम हो रही है। So since the forward horizontal component, ये रहा R cos theta of the reaction help in moving forward, the walking on sand becomes difficult due to the small value of horizontal component of the reaction. यहाँ पर आर कॉस थीटा, आर कम हो जाता है, आर क्या है, कम हो जाता है, रिएक्शन कम हो जाता है। ये जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो चलने में हमारी क्या है, मदद करता है। अब जब ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कम होगा, इसकी वैल्यू कम होगी, तो चलने में क्या होगी, परेशानी होगी, चलना कठिन होगा। क्यों हो रहा है? बिकॉज रिएक्शन क्या है, प्रॉपर नहीं है। यदि रिएक्शन प्रॉपर हो तो क्या है, चलना आसान होगा। सो स्टूडेंट, यहाँ पर हम इस चैप्टर को क्या है अब क्लोज करने जा रहे हैं। रिएक्शन के रिलेटेड आपको और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे जो इन हिली एरिया में जो रोड्स होती हैं उनके ऊपर रेत डाल दिया जाता है, वो क्यों डाला जाता है? Due to sufficient friction provide करने के लिए टायर एंड रोड के बीच में। ऐसा ही क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ल्यूब्रिकेंट्स हम क्यों यूज़ करते हैं, उनका पर्पस भी क्या होता है, मशीन में ल्यूब्रिकेंट हम क्यों यूज़ करते हैं, वो भी क्या करते हैं, फ्रिक्शनल फोर्स को रिड्यूस करते हैं। तो स्टूडेंट, मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ, हमने ये जो चैप्टर था रिलेटेड टू फ्रिक्शनल फोर्स, इनके कॉजेस क्या थे, हमने old theory new theory detail में डिस्कस की। इसके आगे हमने angle of repose, angle of frictions, इनको डिटेल में डिस्कस किया। इनके रिलेटेड सभी न्यूमेरिकल हमने कर लिए हैं, as well as student competitive and thought जो हमारे क्वेश्चन आंसर थे एज वेल एज न्यूमेरिकल, वो भी मैंने इस चैप्टर में थॉरोली एक्सप्लेन कर दिए हैं। So students, in the coming video हम न्यू चैप्टर के साथ अब मैं शुरू करने जा रहा हूं। न्यू चैप्टर है dynamics of circular motion. Thank you so much for watching. Channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो शेयर कर दीजिएगा। If you have any question related to the numericals as well as any question related to the topic, you can ask me in the comment box. Thanks students. तो मिलते हैं न्यू चैप्टर में।